जै भीम, जै हिद, रहूल गंदी, रहूल गंदी, रहूल गंदी, रहूल गंदी, जो हमारे तलिक भाई बहन थे, उनको ये देश अंदेरे में रखता था, अंदेरे से बाहर नहीं निकलने देता था, और जो उनचे हख थे, उनको नहीं देता था, Constitution के बाद, बलिकों का जो हख है, उनको मिला, वो Congress Party ने, बाबा साहिब ने, मिलकर, इंगुस्तान के हर नागरिकों, और खासतोर से, जो हमारे दलिक भाई बहन है, उनका उनका अधिकार, और उनका फ़क दिया। आज, Constitution पे, सम्मेदाम पर, नरेंद्र मोदी, RSS, और उनके चार-पाँच उद्योग पती मित्र कर रहे हैं। जहां भी आप देखिए, Constitution पर आक्रमन हो रहा है। पार्लेमंट में, हम पिसानों की बात उठाएं, जनितों की बात उठाएं, पिछरों की बात उठाएं, महिलाओं की बात करें, पार्लेमंट में हमें बात करने नहीं देते हैं। कर राज्यस्वा में पहली बार एकिहास में पहली बार इस देश की हिस्ट्री में सांसदों को मारा गिया, भकेला गिया, पीटा गिया नरेंडर मोदी किसानों पर अत्याचार करते हैं जो उनका है उनसे चीनते हैं और फिर किसानों को कहते हैं तुम देश रोही हो, तुम फालिस्तानी हो लोग बारी की, जी एस्टी लागू की, इस देश की जो रीड की हती है स्मॉल और मीडियम बिजनस वाले, जो देश को रोज़गार देते हैं उनको खतम कर दिया, उनको नश्च कर दिया, उनकी जिन्दगी बरबाश कर दिया हमने कहा, जंता को डायरेक्ट का पैसा दीजिये, स्मॉल मीडियम बिजनस की मदद कीजिये मगर नहीं, नरेंग्र मोदी जी ने सिरफ अपने तीन, चार उद्यों, पत्यों, मित्रों को पैसा दिया, बाकियों को कुछ नहीं दिया मीडिया की बात करता हो मैं कहता हूं, यह हमारे मित्र है हर मीटिंग में tehdा हूं, मतर हो हमारे मित्र है मतर यह हमारे मित्र है, वह देश का काम नहीं कर देखिये क्लीक बातियुकण देखियों का eligibility हेन देखिय NICK क्ला रूहारेंद्र मोधी का और आरे से इसका क्लाम करने हैं मगर बाई और बेहनों देखिए ये देश बहुत समझ रहा है देश की जमता को सब कुछ समझ आ रही है और आस्ते आस्ते देश में गलितों में गरीबों में किसानों में मजदूरों में एक आवाज आपको सुनाई देगी और वो आवाज आस्ते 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 बढ़ती जाएगी और फिर एक दिल वो आवाज एक तुफान बन जाएगी और वो तुफान नरेंद्र मोदी को प्रधान मंत्री के घर से उठा के बाहर ठिक देगे हमारा काम महात्मा गांदी जी ने इस देश को क्या सिखाया इस देश को उन्होंने सिर्फ एक बात सिखाई है बहुत कुछ लिखा मगर सिर्फ एक बात सिखाई है और वो यह है कि दरो मत दरो मत इन कायरों से दरो मत रहाल गांदी यह फुक्रे है जिस दिन हिंदुस्तान इन से दरना बंद कर जाएगा उस दिन यह भाग जाएंगे हमारा काम कॉंगरेस पार्टी का काम yues वाय्ग्रेस की डिपार्ट्मन का काम यूब और चने इस गवाय का काम हिंदुस्तान को ठ्या यह याद दidents कि हिंदुस्तान कव्यक्ति içंदुस्तान का आद्वी दरता नहीं है किसी भी शक्ती से नहीं दरता है और किसी भी शक्ति के सामने कड़ा हो सकता है।